वाह यार ये एक ही दिन में कितना कुछ आने वाला है Marvel ने अपने Face 5 और Face 6 को Announce कर दिया है साथी Wakanda Forever का ट्रेलर आया है और She-Hulk कभी एक extended ट्रेलर आया है और वो भी Dare Devil के साथ लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि Face 5 में कौन-कौन से मुवीज और सीरीज हमें देखने को मिलने वाली है और साथी देखेंगे कि Face 6 में Marvel का कौन-कौन से मुवीज आने वाली है और ये कितना बड़ा स्केल पे प्लैन कर रहे हैं अपने Phases को आगे बढ़ाने के लिए I am damn excited ये तो बोलना पड़ेगा और कौन-कौन से हमारा देखना बाकी है तो अगर मुवी सेक्शन में आए तो हमने सबसे पहले देखा ब्लैक वीडियो उसके बाद आई Eternals और उसके बाद आई शैंग ची और उसके बाद आया हमारा सबसे धमाकेदार मुवी Spider-Man No Way Home फीट आया Doctor Strange in the Multiverse of Madness और फाइनली हमने आखरी जो देखा है मुवी वो है Thor Love and Thunder इसके बाद जो हमारे Face 4 का जो end है वो होगा Wakanda Forever से जो कि एक emotional tribute होगी और साथ ही एक new setup देगी Black Panther के character को Wakanda Forever जो 11.9 को इसी साल आएगी उस पर Face 4 खतम हो जाएगा इसके एक teaser trailer भी अभी रिलीज हुआ है वैसे Face 4 में आने वाली series की अगर बात करें तो सबसे पहले आई थी Wanda Vision उसके बाद आया The Falcon and the Winter Soldier उसके बाद आया Loki की season 1 फिर आया Hawkeye उसके बाद Moon Knight और उसके बाद Miss Marvel और अभी She-Hulk बाकी है She-Hulk भी Disney Plus Hot Star पर हिंदी में रिलीज होने वाली है 17 अगस्त को अगर हम Face 5 की बात करें तो Face 5 की शुरुवात होने वाली है Ant Man and the Wasp Quantum Mania से जो रिलीज होगी 17 फरवरी को 2023 में और ये फिल्म लोकी की season 1 से connected रहेगी और इसी फिल्म में हमें देखने को मिलेगा Nick Fury पर Nick Fury बहुत दिनों बाद आने वाले है और ये रिलीज होगी March से June के बीच में Disney Plus Hot Star पर Next अगर हम मुवी पर आए तो जो नेक्स्ट मुवी आने वाली है इसके बाद वो है Guardians of the Galaxy Vol. 3 जो की रिलीज होगी 5 माई 2023 को और यूमर्ड है कि ये Guardians के आकड़ी मुवी होगी मतलब James Gunn ने जो तीन पार्ट की स्टोरी लिखी है उसके अकॉर्डिन पर होफ़ोली सारे Guardians नहीं मरेंगे इसमें कहा तो ये भी जा रहा है कि इसके बाद Guardians को जैसे हमने देख रखा है वैसे वो नहीं रहा जाएंगे Let's hope for the best उसके बाद Summer 2023 में आएं तो आपको एक Spin-Off Series देखने को मिलेगी एकोपे जो की Character आपने एह Hawkeye के Series में देखा है इसके बाद आज आए July में तो आपको The Marvels देखने को मिलेगी जो basically Captain Marvel और Miss Marvel की एक Sequel होगी उसमें तीन लेडी Super Heroes हमें देखने को मिलेंगी Miss Marvel, Captain Marvel और Monica Rambeau प्रेबाद हम फेवरेट लोकी का Season 2 आने वाला है Summer में ही जिसमें हमारा लोकी और सेल्वी ने मिलकर जो कांड किया था उसके वज़र से Multiverse क्रियेट हुआ उसको लोकी कैसे ठीक करेगा उसकी स्टोडी हमें लोकी Season 2 में देखने को मिलेगी इसमें अगें Kang the Conqueror की एंट्री होने वाली है उसके बाद आने वाली है एक फिल्म Blade जो 3 नवंबर 2023 को डिलीज होगी Basically अगर आपने पुरानी मूवीज देखी है Blade वाली तो ये sort of reboot ही होगी अगर आपने Eternals का post credit scene देखा है तो उसमें Blade की आवाज आती है और वहीं पे हमारवल ने हमें हिंट दिया था कि Blade की कोई ना कोई मूवी या सीरीज जरूर आएगी Blade में Black Knight का भी appearance हो सकता है इसके बाद Iron Heart नाम से सीरीज आने वाली है Disney Plus Hot Star पर जिसकी जलक हमें Wakanda Forever के टीजर में दिखाई दी है वो हथारे से लटे के पाले हार्ट को तोड़ने वाली वो लड़की Iron Heart ही है एक और सीरीज देखने को मिलेगी Agatha Harkness नाम की अब पता नहीं इस character पर ये एक dedicated सीरीज बनाने की क्या जरूरत है ये तो सीरीज देखने के बाद ही पता चल पाएगा अब इसके बाद तो इसके बाद शुरू होगी असली Marvel का माल आना Captain New World Order जोकी एक जबरदस्ट फिल्म होगी इसमें नए Captain America की निव स्टोरी होगी जोकी Sam Wilson है और इसके बाद जो वेब सीरीज आने वाली है उसके लिए आप शायद रेडी नहीं होगे जी हाँ हम बात कर रहे है डेर डेविल बॉर्ण अगें की जिसके अंदर 18 एपिसोर्ट होंगी अब डेर डेविल की MCU में ओफिशल एंट्री Spider-Man 9 होंगे अंदर हो चुकी है एक ऐसा वेब सीरीज है जिसके लिए मैं तो बहुत ज़ादा एक्साइटेड हो आप बताना कमेट्स में की आप कितने एक्साइटेड हो और Face 5 की लास्क मूवी होगी Thunderbolts जोकी 26 जुलाई 2024 को डिलीज होगी अब ये जो फिल्म है वो एक टीम की होगी जो एंटी हिरो टाइप सुपर हिरो से बनी है बेसिकली आप इसे Marvel की टाइट स्कॉर्ड कह सकते हो इस टीम में हो टास्क मास्टर, कैंग, एक्सेक्रा और लाइक्वाइस तो ये है Marvel Face 5 का लिस्ट जो हमें 2023 से 2024 के बीच एंटर्टेन करने वाली है इसके तुरंद बात Marvel ने अपने Face 6 को भी एनाउंस कर दिया दो नौट कम्प्लीटली क्योंकि Face 6 का अभी तक बस तीन मूवी का ही एनाउंसमेंट केविन फाईगी ने किया है अब बात करे Face 6 की पहली मूवी की तो वो होगी Fantastic 4 जो रिलीज होगी November 8,2024 में और Face 6 खत्म होगी सबसे बड़े Blast के साथ जो की होगे दो Avengers के मूवी सबसे पहले 2nd में 2025 को आएंगी Avengers The Kang Dynasty यहाँ इसमें Kang के साथ कुछ ना कुछ के रिलेशन होगा Avengers के टीम का और इसमें एक बहुत ही तगड़ा फाइट हमें देखने को मिल सकता है वो भी Avengers Infinity War या Endgame लेवल का और फिर उसके कुछी समय बाद आएगी उसी साल November 7 को Avengers Secret Wars I'm so fucking excited for this अब इसके बाद बीच में साथ और प्रोजेक्ट्स है जो एव अनौन्स किए लेकिन यही प्रोजेक्स के कौन से कम है अभी हम सब जब सोच रहे थे कि Marvel का content अब डाउन जाने लगा है और content के quality degraded होने लगी है तभी इन्होंने proof कर दिया कि इनके पास content की कोई कमी नहीं है तो ये था Marvel का phase 5 और phase 6 का पूरा details ये वीडियो बस एक छोटा सा recap था अगले आने वाले वीडियो में हम और अच्छी से बात करेंगे इन movies और web series के उपर तब तक के लिए अपना खयाल रखे थैंक्स लोट फर वाच्छिंग थैंक्स लोट फर वाच्छिंग